नमस्कार दोस्तों, मेरे Palmistry चैनल में आप लोगों का स्वागत है। और आज ये पामा है अट्ठाईस साल का एक नौजवान का। इनके पाम का हम लोग पहले ओवरऑल एनालिसिस कर लेंगे, उसके बाद इनके सवाल की ओर जाएँगे, इनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे, इनके साथ क्या प्रॉब्लम हो रही है, क्यों हो रही है, वो भी हम लोग लाइन से और पाम से ढूँढने की कोशिश करेंगे। उसके सोल्यूशन क्या हो सकती है, कब तक वो ठीक हो सकती है, वो भी हम लोग देखेंगे। और तो इसलिए इस एनालिसिस में अंत तक जुड़े ज़रूर रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। स्क्वायर शेप के पाम और काफ़ी बड़ी पाम है। ऐसे लोग फिजिकली मेहनती होते हैं और फिजिकल मेहनत से ही अपने जो सक्सेस है उसे ज़िंदगी में अचीव करते हैं। थंब की लेंथ भी ठीक ठाक है, दूसरों को इन्फ्लुएंस करने की ताकत भी इनमें अच्छी रहेगी, लीडरशिप क्वालिटी भी अच्छी रहेगी, टीम को ये अच्छी तरह से लीड भी कर पाएंगे। अगर मौका मिले ज़िंदगी में कभी टीम लीड करने की तो ये टीम को भी अच्छी तरह से लीड कर पाएंगे। विल और लॉजिक पार्ट को देखेंगे तो दोनों ही बराबर हिस्सों में बटी हुई है। तो इस तरीके का सिचुएशन अगर बनती है तो लोग बैठे बैठे भी काम कर सकते हैं, फील्ड में भी काम कर सकते हैं, जैसे खुद कर सकते हैं उस उस तरीके से दूसरों से भी करवा सकते हैं, लॉजिकली बात भी कर सकते हैं। तो ये सारे इनके सिचुएशन इनके थंब में हमें दिख रही है। थंब के बीच में हमें एक क्लियर जॉब साइन दिख रही है। इस तरीके का जॉब साइन अगर हो पाम में तो ऐसे लोग पैसे वाले ज़रूर बन पाते हैं। इंडेक्स फिंगर को देखेंगे, क्रॉक है, अच्छी इंडिकेशन है, लीडरशिप क्वालिटी है इनमें काफ़ी अच्छी। बाकी दो फिंगर की सेटिंग्स भी हम लोग को ठीक ठाक दिख रही है। छोटी जो फिंगर है वो सन के थर्ड फैलेंस तक इजीली पहुंच रही है और अगर ये पहुंचती है तो कम्युनिकेशन काफ़ी हाई रहते हैं। किसी भी नए इंसान से बातें करने की ज़रूरत हो, नई जगह पे जाके घुल मिल जाने की ज़रूरत हो, इंटरव्यू देने की ज़रूरत हो, पब्लिक स्पीकिंग, पब्लिक परफॉर्मेंस की देने की ज़रूरत हो, ऐसे लोगों को कोई भी झिझकपन या फिर प्रॉब्लम नहीं होती है। माउंट की ओर चलते हैं। मार्करी माउंट ठीक ठाक हम लोगों को दिख रही है। मार्करी माउंट में एक फिश साइन है, हल्की सी फिश साइन, छोटी सी फिश साइन है, जो दिखाती है कि इनमें एनालिसिस करने की क्षमता, अकाउंट्स में गुण, बिजनेस की सेंस काफ़ी अच्छी रहेगी। बहुत सारी खड़ी लाइन भी है। इस तरीके का खड़ी लाइन को हीलिंग लाइन कहते हैं। ऐसे लोगों की हीलिंग की जो क्वालिटी है काफ़ी हाई रहते हैं। जनरल डॉक्टर, नर्स, समाज सेवी, इस तरीके का इंसान के पाम में हम लोग ये लाइन देखते हैं। इस लाइन की जो मेन काज है वो है कि ये दूसरों को मदद करते हैं, दूसरों को सही नसीहत देते हैं, ये सारे चीज़ है, दूसरों को भलाई करते हैं। ये सारे इंडिकेशन यहाँ पे हमें मरकरी माउंट में दिख रही है। सन माउंट की ओर चलेंगे। सन माउंट में क्या दिख रही है हम लोग को? सन की जो मेन लाइन हो डिफेंस मार्च से आ रही है। डिफेंस मार्च से आती हुई सनलाइन रॉयल्टी वाली इनकम देती है, रेंट वाली इनकम देती है। डिफेंस सेक्टर में अगर काम करे तो वहाँ से भी इनकम देती है। और जो मेन सनलाइन है इनके सन माउंट के अंदर ही है और ये बहुत सारी है। तो आफ्टर फिफ्टीन की ज़िंदगी में काफ़ी अच्छी सक्सेस मिलेगी, उसी की इंडिकेशन हमें सनलाइन से दिख रही है। सैटर्न माउंट खड़ी लाइन है, हल्की हल्की खड़ी लाइन है जो दिखा रही है धन की कमी तो नहीं होगी इनमें, लिक्विड मनी की कमी नहीं होगी, दूसरों के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं होगी। इस तरीके का सिचुएशन इनके धन के मामले में ज़रूर रहेगी। जुपिटर माउंट के ओर चलते हैं। जुपिटर माउंट इनके ठीक ठाक है, जगह भी ठीक ठाक मिल रही है। और यहाँ पे देखेंगे तो एक बहुत बड़ी एम्बिशन लाइन जो लाइफ लाइन से उठ के जुपिटर माउंट के अंदर तक आ रही है, तो इनके एम्बिशन काफ़ी हाई रहेगा और ये एक बहुत बड़े पोस्ट पे या फिर बहुत बड़े जगह पे ज़रूर जा पाएंगे। इतनी बड़ी एम्बिशन लाइन होगी तो काफ़ी इनकी सक्सेस भी बड़ी ही होगी। उसके साथ साथ देने के लिए जुपिटर माउंट में एक खड़ी लाइन भी है। जुपिटर माउंट में अगर खड़ी लाइन हो तो ऐसे लोगों को सक्सेस ज़रूर मिलती है। एम्बिशन लाइन के साथ अगर खड़ी लाइन भी दिखे, खड़ी लाइन की पावर जो होती है वो काफ़ी हाई रहती है और जुपिटर माउंट में खड़ी लाइन बहुत ही अच्छी सक्सेस देती है। डिज़ायरेबल सक्सेस भी आप कह सकते हैं कि ऐसे लोगों को मिल जाती है। जो सक्सेस आप चाहते हैं उस तरीके का सक्सेस आपको ज़रूर मिल पाती है। सलमान रिंग भी है, इसके कारण लोग अपने काम के प्रति निष्ठावान रहते हैं, धर्म के प्रति निष्ठावान रहते हैं। एस्ट्रोलॉजी, Palmistry, ये सारे जो मिस्टिकल साइंस रहते हैं उनमें भी ऐसे लोगों को इंटरेस्ट रहती है। यहाँ से नीचे और एक लाइन है जो हार्ट लाइन से आ रही है, उसके कारण एक बहुत अच्छी स्क्वायर साइन भी बना रही है। तो स्क्वायर साइन अगर बनते हैं तो इसे टीचर स्क्वायर कहते हैं। इस ऐसे स्क्वायर दूसरों को सिखाने के काम में काफ़ी मददगार होती है। ये ऐसे लोग दूसरों को अच्छी तरह से सिखा पाते हैं, चाहे वो टीचर बन के सिखाए, बॉस बन के सिखाए, मैनेजर बन के सिखाए या टीम लीडर बन के सिखाए। किसी भी तरीके से जब भी दूसरों को किसी सिखाने की या नॉलेज देने की बात आएगी, आप लोग हमेशा आगे रहेंगे। तो टीचर प्रोफेशन भी अगर आप चूज़ करते हैं उसमें भी आप काफ़ी अच्छे रहेंगे। एक तो यहाँ पे टीचर स्क्वायर और आपकी थंब की जो दो पोर है उसके बीच में दोनों ही बराबर हिस्सों में बटी हुई। टीचर्स के पाम में हम लोग अक्सर देखते हैं इस तरीके का थंब होती है। तो टीचर अगर आप profession as a profession choose करते हो तो आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। मार्स माउंट बहुत बड़ा तो नहीं लेकिन एकदम छोटा भी नहीं है, ना ही कमज़ोर है ना ही बहुत ज़्यादा हाई पावरफुल है। तो मीडियम लेंथ के और मीडियम पावरफुल हमें यहाँ पे आपकी मार्स दिख रही है। तो रेलवेज़ में या फिर पुलिस वगैरह या एडमिनिस्ट्रेशन जॉब में सेक्टर में जॉब ढूंढने की कोशिश करेंगे तो बहुत बड़ी सक्सेस आपको मिल पाएगी, इसकी इंडिकेशन तो नहीं है। इन्होंने ऑलरेडी एक रेलवेज़ में जॉब की अप्लाई भी की थी और तीन नंबर के लिए इनको जॉब नहीं मिला था। तो ये सिचुएशन बन जाती है जब मार्स वीक होती है, ऐसे ही आपको एकदम बहुत नज़दीक जाके आप लोगों को वीक नहीं मैं कहूँगा आपकी मार्स, लेकिन थोड़ी आपके पाम के हिसाब से थोड़ी कमज़ोर होने के कारण इस तरीके का सिचुएशन आपके साथ बन सकती है। लेकिन आपकी वेनस जो है बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। तो वेनस से जुड़ी हुई किसी ऑर्गेनाइजेशन की अगर आप ढूंढते हैं और वहाँ पे अगर आप जॉब की कोशिश करते हैं तो जॉब मिलने के चांसेस आपके में काफ़ी हाई रहेगी। वेनस से जुड़ी हुई कौन सी जॉब हो सकती है? आईटी हो सकती है, जहाँ पे डेटा प्रोसेसिंग का काम होती है, जहाँ पे इंफॉर्मेशन पास ऑन होती है गवर्नमेंट के, बहुत सारे सेक्टर ऐसे होते हैं जो इन्फॉर्मेशन को इधर उधर देती है। जनरल पब्लिक की इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट की इन्फॉर्मेशन जनरल पब्लिक, बहुत सारे ऐसे रहते हैं। अगर उस तरीके का किसी ऑर्गेनाइजेशन में आप जॉब की कोशिश करेंगे तो जॉब मिलने के चांसेस आप में ज़्यादा रहेगी। अगर गवर्नमेंट के कोई इस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे लग्जरी प्रोडक्ट बनाते हैं या लग्जरी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन पास ऑन करते हैं, उस तरीके का कंपनी या सेक्टर में भी आपको जॉब मिलने के चांसेस काफ़ी हाई रहेगी। मून माउंट भी आपकी ठीक ठाक है, पावरफुल मून माउंट है, लाइफ लाइन की एंडिंग पॉइंट भी मून माउंट की तरफ ही है और फेथ लाइन की शुरुआत भी मून माउंट से ही हो रही है। ये इंडिकेशन करती है अगर आप फॉरेन जाना चाहते हैं, घूमने जाना है या फिर काम के लिए, तो भी मुमकिन है। अगर आप मल्टीनेशनल कंपनी में काम की कोशिश कर रहे हैं तो वहाँ पे भी आपकी मिल सकती है। आपकी शादी के बाद आप लोगों को सक्सेस भी थोड़ी बहुत अच्छी मिल जाती है। कोई फीमेल आपकी ज़िंदगी में आते हैं और जिनके कारण आपके करियर में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस होती है। अभी चलते हैं आपकी लाइन के ऊपर, हार्ट लाइन को देखेंगे। हार्ट लाइन टोटली चेन नुमा फॉर्मेशन से ही बनी हुई है, तो ये बहुत ख़राब कोई इंडिकेशन नहीं है, लेकिन अगर आपकी कोई पुश्तैनी डिजीज़ है तो वो आपके होने के चांसेस रहते हैं। उसके ऊपर हार्ट रिलेटेड डिजीज़, प्रेशर जो होती है, ब्लड प्रेशर या फिर शुगर, इस तरीके का जो लाइलाज डिजीज़ रहते हैं, जो इंसान जितनी दिनों तक जिंदा रहते हैं, एक बार हो जाने के बाद वो रहते हैं, उस तरीके का डिजीज़ होने के चांसेस या खतरा भी आप लोगों में होती है, जिन लोगों के हार्ट लाइन इस तरीके का चेन नुमा फॉर्मेशन से बनी हुई है। हार्ट लाइन की एंडिंग पॉइंट देखेंगे तो जुपिटर और सैटर्न के बीच में हो रही है। ये अच्छे इंसान बनाती है, ये ऐसे इंसान बनाते हैं जो दूसरों का नुकसान नहीं करते हैं, लेकिन कोई इनका नुकसान करना चाहे या कोशिश करे तो उसे ये प्रोटेक्ट भी अच्छी तरह से कर पाते हैं। और एक जो ब्रांच है आपके हार्ट लाइन की, वो एकदम फॉल हो रही है माइंड लाइन के ऊपर, बहुत बड़ी फॉल हो रही है। इसके कारण आपकी रिलेशनशिप में प्रॉब्लम रहेगी, रिलेशनशिप में डिस्टर्बेंस रहेगी, आप दोनों के बीच में जो बातचीत होगी वो मीठी बात कम होगी और कड़वी बात ज़्यादा होगी आप दोनों के बीच में। उसी तरीके का सिचुएशन बन रही है और इसे कंफर्म कर रही है यहाँ पे बनने वाली है जॉब साइन। जॉब साइन से अगर लाइन शुरू हो रही है और वो जाके झुक रही है तो इस तरीके का सिचुएशन तो आपका ज़रूर बनेगा। अभी आपके चलेंगे माइंड लाइन। माइंड लाइन के एनालिसिस से पहले आपके बारे में थोड़ा हम लोग जान लेते हैं। आप ऐसे इंसान हैं जिन्होंने पढ़ाई तो बहुत की लेकिन कभी भी इनको डिज़ायर रिजल्ट नहीं मिली, चाहे वो दसवीं में हो, बारहवीं में हो। इन्होंने आईआईटी की भी एग्ज़ाम की तैयारी की लेकिन वहाँ पे भी इनको निराशा हाथ लगी। रेलवेज़ के फिर जाके ये प्राइवेट कॉलेज में इंजीनियरिंग की और रेलवेज़ में जूनियर इंजीनियरिंग की जॉब, जूनियर इंजीनियर के पोस्ट के लिए अप्लाई की, वहाँ पे एग्ज़ाम दी और तीन नंबर के लिए इनको जॉब भी नहीं मिल पाई। तो ये जो सिचुएशन बनती है, एक तो लर्निंग डिफ़िकल्टीज होती है और दूसरी आप सीखते हैं लेकिन सही जगह पे जाके आपको प्रोड्यूस करना, मतलब एग्ज़ाम के जो बुक्स होते हैं, एग्ज़ाम के जो खाते होते हैं, वहाँ पे जाके आपको उतार देना जो आपने सीखा है, वो दो चीज़ होती है माइंड लाइन से, एक डिलीवर करना और दूसरी एक्सेप्ट करना। अगर अगर माइंड लाइन की शुरुआत में टेसल साइन बहुत बड़ी हो जाए, झाड़ूनुमा फॉर्मेशन, तो ऐसे बच्चों को लर्निंग डिफ़िकल्टीज बहुत ज़्यादा होती है। तो आपके पास में वो बहुत प्रोमिनेंट नहीं है, लेकिन जो प्रोमिनेंट है वो है ये जॉब नुमा फॉर्मेशन या फिर कह सकते हैं आप चेन नुमा फॉर्मेशन। छोटी छोटी जॉब साइन से आपकी फास्ट आपकी जो माइंड लाइन है वो बनी है।
और इसे चेन्नुआ फॉर्मेशन भी आप कह सकते हैं। तो इस तरीके का सिचुएशन हो तो आप लोग डिलीवर नहीं कर पाते, आप लोग भूल जाते हैं। सीखते तो हैं, पढ़ाई तो कर लेते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद जाके आप भूल जाएँगे। एग्ज़ाम सेंटर में जाएँगे, वहाँ पे आपको आंसर याद नहीं आएगी। कोई अपने वाइवा में आपको इंटरव्यू में अगर आपको जवाब, सवाल भी पूछ रहे हैं, आपका जवाब पता भी था, लेकिन उस टाइम में आप लोग भूल चुके हैं। सही टाइम में आपके माइंड ठीक तरीके से काम नहीं कर पाते, राइट डिसीजन नहीं ले पाते हैं। इस तरीके का सिचुएशन अगर माइंड लाइन में दिखे, ये सिचुएशन आपकी जो चल रही है करीब करीब थर्टी फाइव ईयर्स एज तक, तो पैंतीस साल तक आपको ये प्रॉब्लम रहेगी और ये आपको कैरियर में बहुत सारे प्रॉब्लम का सामना भी करवाएगी। आगे चल के आपकी कैरियर शुरू होगी तो वहाँ पे भी ये प्रॉब्लम आपको फेस करने की ज़रूरत होगी। माइंड लाइन की एक एक्सरसाइज मैं आपको दूँगा, उससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी अगर आप उसको रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे। बिल्कुल तो ठीक नहीं हो पाएगी, लेकिन बहुत हद तक आपकी मदद ज़रूर हो पाएगी। लेकिन थर्टी फाइव के बाद ड्रामेटिकली आपकी माइंड लाइन चेंज हो रही है, अचानक से आपकी माइंड लाइन बहुत ही ज़्यादा चेंज हो रही है। यहाँ से यहाँ तक हिलन हेवन डिफरेंस डिफरेंस जिसे कहते हैं, बिल्कुल साफ साफ हमें माइंड लाइन से दिख रही है। तो थर्टी फाइव के बाद आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स जो है, सोच जो है, बुद्धिमत्ता जो है, वो बिल्कुल चेंज हो जाएगी। थर्टी फाइव के बाद आप बहुत ही एक काबिल और एक बहुत ही समझदार इंसान की तौर से मतलब दुनिया के सामने आएँगे। बहुत ज़्यादा आपको उस टाइम के बाद आपको सक्सेस भी मिल पाएगी माइंड लाइन के कारण। आपकी जो माइंड लाइन है ओवरऑल काफ़ी लंबी है, तो आपको परमानेंट काम जैसे कि गवर्नमेंट जॉब, इस तरीके का काम में ही आप लोगों को जाना चाहिए। बिजनेस तभी कीजिए अगर वो बिजनेस पूछते नहीं है। अगर पूछते नहीं बिजनेस ना है तो बिजनेस मत कीजिएगा, वहाँ पे उसे सक्सेस करने के लिए आप लोग को बहुत लंबी स्ट्रगल करने की ज़रूरत हो जाएगी। तो लंबी माइंड लाइन होने के कारण एक तो आपको पूछते नहीं बिजनेस हो तो की ही कीजिए, नहीं तो गवर्नमेंट जॉब, परमानेंट जॉब की गवर्नमेंट सेक्टर में हो, गवर्नमेंट सेक्टर में या फिर प्राइवेट सेक्टर में हो, जहाँ पे भी हो आप लोगों को प्राइवेट जो परमानेंट जॉब ही मिलती है और एक ही जॉब में आप लोग रिटायरमेंट तक गुजार देते हैं। जनरली हम लोग बहुत फ्रिक्वेंटली नहीं देखते हैं कि इस तरीके का लाइन वाले जॉब चेंज करते हैं, करते भी तो है तो पूरी ज़िंदगी में एक या दो मैक्सिमम, उससे ज़्यादा नहीं। तो इस तरीके का आपकी माइंड लाइन है, तो गवर्नमेंट जॉब की कोशिश ज़रूर कीजिएगा, आपको गवर्नमेंट जॉब होने के चांसेस पूरी पूरी है। अभी हम लोग आपकी लाइफ लाइन की एनालिसिस करेंगे, तो देख लेते हैं लाइफ लाइन की सिचुएशन किस तरह से बन रही है। तो लाइफ लाइन में एक तो यहाँ पे एक मिनट और एक देख लेते हैं, एक मिनट दीजिए। तो यहाँ से एक उठ रही है आपकी असेंडिंग लाइन, यहाँ से एक उठ रही है। तो आपकी जो लाइफ लाइन है एक तो बहुत बड़ी जगह ले रही है, इसके कारण आपकी इम्यून पावर काफ़ी हाई रहेगा और आप में काफ़ी एनर्जी भी रहेगी। मून की तरफ जा रही लाइफ लाइन तो फॉरेन का जुड़ाव, फॉरेन का कनेक्शन भी देगा आपको, मल्टीनेशनल कंपनी में काम हो सकती है, फॉरेन घूम सकते हैं, उस तरीके का सिचुएशन भी है। और आपकी लाइफ लाइन से करीब करीब थर्टी फाइव ईयर्स forty one years और करीब करीब फिफ्टी ईयर्स इस एज के करीब आपकी लाइफ लाइन से असेंडिंग लाइन निकल रही है। लाइफ लाइन से जिस एज पीरियड में असेंडिंग लाइन निकलती है, उस एज पीरियड में नई जॉब मिलना, पुराने जॉब में प्रमोशन मिलना या फिर हाई इंक्रीमेंट मिलना, कोई बड़ी एसेट बनाना जैसे कि घर, ज़मीन, इस तरीके का जो अच्छी चीज़ है वो होती है। तो आपकी ये तीन जो एज है उस टाइम पीरियड में आपके साथ ये ज़िंदगी में ये घटना ज़रूर घटेगी। आपकी फेथ लाइन की अगर एनालिसिस हम लोग करेंगे तो देखेंगे आपकी एज है अभी ट्वेंटी एट तो ट्वेंटी एट अगर हम लोग देखेंगे तो आपकी एज रहेगी यहाँ पे कहीं पे, जहाँ पे आपकी बिल्कुल पाम में फेथ लाइन नहीं है। फेथ लाइन नहीं हो तो इसका मतलब ये नहीं उस टाइम पीरियड में इंसान जॉब नहीं करते या फिर कमाते नहीं है, लेकिन जो भी कमाते हैं वो माइनर होते हैं, उसे आप जेब खर्चा समझ सकते हैं, उससे ये लोग सेविंग नहीं कर पाते हैं, सेविंग्स नहीं होती है, ना ही बहुत बड़ा कुछ ये लोग कर पाते हैं उस टाइम पीरियड में जब तक कि ना फेथ लाइन ना आ रही हो। अगर जो आपकी एज पीरियड में फेथ लाइन आ रही है करीब करीब थर्टी थर्टी वन, तो थर्टी के करीब आपकी लाइफ लाइन सॉरी आपकी लाइफ में फेथ लाइन आ रही है तो उस एज में ही आपको कुछ अच्छी सक्सेस ज़रूर मिल पाएगी। लेकिन वो बहुत अच्छी सक्सेस नहीं हो पाएगी। क्यों नहीं हो पाएगी? एक तो आपकी माइंड लाइन में डिस्टर्बेंस है थर्टी फाइव ईयर्स एज तक, और थर्टी फाइव ईयर्स एज तक ही आपकी फेथ लाइन में अगर हम लोग देखेंगे तो ये तो ये फेथ लाइन हल्की है, देखिए बहुत ही हल्की सी स्टार्ट हो रही है और धीरे धीरे ये पावरफुल हो रही है। और उसके साथ साथ इस लाइन में बहुत सारे कट भी हैं, बहुत सारे कट इस एज पीरियड में इस छोटी सी जगह में बहुत सारी कट भी है। तो इतनी ज़्यादा अगर कट हो इतनी सी चार साल के एज में और फेथ लाइन भी हल्का दिखे तो फेथ लाइन बहुत अच्छी रिजल्ट नहीं दे पाएगी। तो थर्टी से में आपकी करियर शुरू हो जाएगी, आप इनकम भी करना शुरू कर देंगे अच्छी, लेकिन शायद उस टाइम पीरियड में आप सेविंग्स ना कर पाए, बहुत ज़्यादा खर्चा हो, या फिर आपको कोई बड़ी पोजीशन में जॉब उस टाइम पीरियड में ना मिले, छोटी मोटी जॉब करने की जो करनी पड़े आपको, या फिर छोटी पोजीशन में आपको जॉब करनी पड़े। तो ये सिलसिला चलेगा आपका थर्टी से लेकर थर्टी फाइव तक। थर्टी फाइव के बाद आपकी माइंड लाइन में भी अच्छी चेंज हो रही है, आपकी फेथ लाइन में भी बहुत ही अच्छी फेथ लाइन इस तरीके से सीधी जा रही है एकदम, ना ही कोई डिप कट है ना ही कुछ है, और फेथ लाइन भी काफ़ी प्रोमिनेंट और अच्छी है, बिल्कुल सीधी जा रही है। तो थर्टी फाइव से भी हमें आप एग्जैक्टली फेथ लाइन से ही लग रही है कि थर्टी फाइव से भी आपको अच्छी सक्सेस मिलेगी। तो थर्टी फाइव के बाद आप समझ सकते हैं कि आपके जो डिज़ायरेबल सक्सेस है वो आपको मिल पाएगी। आपकी ज़िंदगी की जो गोल्डन पीरियड है वो थर्टी फाइव से ही शुरू होगी और आगे चल के जो जा रही है ये हट लाइन में ख़त्म हो रही है और एक लाइन फिर से जाके सिक्सटी के करीब ही ख़त्म हो रही है। तो सिक्सटी तक ही आप बहुत दिनों तक नहीं काम करेंगे, सिक्सटी तक ही काम करेंगे, उसके बाद आप लोग आप जो है रिटायरमेंट भी ले लेंगे। तो इसी तरीके से आपकी ज़िंदगी और करियर आगे चलेगी। ट्वेंटी एट से लेकर थर्टी तक हो सकती है कि ज़िंदगी आपकी जिस तरह से चल रही है उसी तरीके से चलेगा। फिर भी मैं आपको रेमेडी दूंगा, हो सकती है कि आपको उससे पहले भी जॉब मिल जाए, लेकिन जो भी जॉब मिलेगा आपको थर्टी थर्टी के करीब, थर्टी थर्टी वन के करीब जो भी जॉब मिलेगा आपको वो बहुत अच्छी नहीं होगी।
हो सकती है कि एक ही जॉब आप पूरी लाइफ करें और एक ही जॉब में आप, वही जॉब आपको थर्टी में भी मिले, लेकिन हो सकती है कि चार साल वहाँ पे आप दबके रहे, छोटी जूनियर पोजीशन में काम करते रहे, बहुत ज़्यादा आपका इनकम ना हो। थर्टी फाइव में जाके वहाँ पे एक बहुत बड़ी प्रमोशन मिल जाए, क्योंकि लाइफ लाइन में भी असेंडिंग लाइन थी उस टाइम पीरियड में, तो उसी जॉब में शायद आपको एक बहुत बड़ी प्रमोशन मिल जाए और आप बड़ी पोस्ट पे पहुँच जाए और आपको ज़िंदगी बहुत चेंज हो जाए। ये ऐसा भी हो सकती है कि आप थर्टी से लेकर थर्टी फाइव तक एक छोटी काम कर रही हो, उसके बाद थर्टी फाइव में आके एक आप अच्छी नौकरी मिल जाए, चाहे किसी भी तरीके से हो। आपकी जो करियर है ट्वेंटी एट से लेकर थर्टी तक एक ख़राब स्थिति में चलेगी, थर्टी वन से आपकी अच्छी स्थिति शुरू हो जाएगी जो थर्टी फाइव के बाद पीक लेगी और थर्टी फाइव के बाद आपकी करियर बहुत ही अच्छी चलेगी। तो ये रही आपकी करियर किस तरीके से चलेगा और किस तरीके से बन सकते हैं। धन के मामले में आपकी पाम कैसी है? धन के मामले अगर हम लोग आपकी पाम को देखेंगे तो फिफ्थ लाइन और माइंड लाइन में थर्टी फाइव तक प्रॉब्लम है, मतलब लाइफ की आधा टाइम तो आप पैसे नहीं जमा कर पाएंगे, थर्टी फाइव के बाद ही आप शायद पैसे जमा कर पाए अपने बारे लिए। और अपर अमाउंट की जगह भी बहुत ज़्यादा नहीं मिल रही है और पाम की कलर भी बहुत ज़्यादा पिंकिश है या फिर पिंकी आभा छोड़ रही है, ऐसा भी नहीं है। तो जो आपकी पाम दिख रही है हायर मिडिल क्लास वाले पाम जो इंसान रहते हैं उस तरीके का पाम आपके अभी दिख रही है। थर्टी फाइव के बाद अगर कलर में और बाकी चीज़ों में फॉर्मेशन में चेंज आ जाती है तो वहाँ उससे जाके आप थर्टी फाइव के बाद आप ज़्यादा पैसे और सक्सेस अचीव कर सकते हैं। लेकिन अभी के पाम के हिसाब से आपकी पाम जो हमें लग रही है कि हायर मिडिल क्लास वाली इकोनॉमिकल पाम ही आपके पास है, तो उस तरीके का कैरियर ही आपकी होगी, उस तरीके का फिनेंशियल एंजॉयमेंट ही आप एंजॉय कर पाएंगे। आपकी शादी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। रिलेशनशिप तो बहुत अच्छी नहीं रहेगी, वहाँ पे थोड़ी नोक-झोंक ज़रूर रहेगी, उसकी इंडिकेशन ही वहाँ पे है। अगर आपकी लाइफ मैरिज लाइन को हम लोग खंगालने की कोशिश करेंगे तो जो दिख रही है यहाँ पे एक हल्की सी छोटी सी लाइन है, उसके बाद एक बहुत बड़ी लाइन है और एक छोटी छोटी इस तरीके से भी लाइन है। तो मेन है आपकी एक ही पाम में एक ही लाइन है और दो तीन छोटी छोटी जो बहुत ही हल्की लाइन है, लेकिन हल्की लाइन में भी शादी हो जाती है। तो आपकी जो शादी होने की पहली इंडिकेशन रहेगी वो तो करीब करीब थर्टी के करीब हमें यहाँ पे दिख रही है। आपकी फेथ लाइन भी थर्टी के वहीं से शुरू हो रही है। दूसरी जो आपकी शुरू दिख रही है वो करीब करीब थर्टी सिक्स के करीब, तो आइदर थर्टी और थर्टी सिक्स इस दो एज पीरियड रहेगी जहाँ पे जाके आपकी शादी होने के चांसेस आपके पाम में हमें दिख रही है। और रिलेशनशिप कैसी रहेगी वो हम लोग हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो इसी के साथ साथ इस पाम के एनालिसिस को रखेंगे। अगर आप भी अपना पाम के एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो पेड एनालिसिस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है, उसको देख के आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हैं। शुक्रिया आप लोगों का।